मुसा बादा भिर्मनि सिख्खा पधिंक्समादियां में मुसा वा दाविर बनिस्ख्का प्दंसमा दिया यह बानूजा कि दिसे में लगाता है। और इसमें जोना हमें एक जूठ हो रहे हैं ये अच्छी चीज लगिय को वह आगए लेगरें तो हम और इस बात से सहमत है तो अगली अगली meeting करवा सकते when बिख मेरेह लेते हैं और वो इसमेर फूप करते हैं कि अगली meeting हम कब कुरेंगे तो self का human और अगले संदे को भी मीटिंग हमारी जो न चल रही है और चुटी मीटिंग हम पहले करते हैं दस बारलोगों की इसके बारी मीटिंग डिसाइड करते हैं इस तरीके से जो ना आप रहा कारुबाद वना के पढ़ रहा है उमिद है कि यह बहुत ही जल्दी जो होना अगयत कर इसमें लोगों को अच्छा भी लग रहा है और लोग जुड़ रहे हैं सुधिर गुमार जी आपको बहुत बहुत सादुबाद क्यूंकि आपके स्पोक्स से संख्या नेरतर बढ़ते जा रही है और आपके नए साथी जो है स्पोक्स से रूप में कनवर्ट होते जा रहे हैं साथियों हमारे हाँ सोला तारिक को एक फिजिकल मिटिंग होने थी लेकिन चुनाव और फिजिकल गाइड लाइन को देखते वे हम लोग मिटिंग ना करने के हैं और जू मिटिंग ही हम लोग करेंगे तो समण संग की सोच तमाम संगठनों के बैरियर को ने कमजोर कर दिया है यह तो निश्ट है और हमारी मंजल का रास्ता साफ होता जा रहा है तो हम लोग जायदतर लोग को जोड़ने की कोश्च्च कर रहे हैं महिलाओं को जायदतर जोड़ने की कोश्च्च कर रहे हैं तो मैं सभी आपने सेनर साथी को इस फोक्स से निवेदन करूँगा कि वो जूम मिटिंग के लिए हमारा कोई लिंक बना दें संडे में हम लोग जो हैं जो मिटिंग पर ही सामिल हो पाएंगे यह मेरा आप से विशेश निवेदन है नमा उद्धाय जैविए वेद परकाश जी द मिटिंग जो आप करा रहे थे 16 तारिक की उसमें जो साथियों सीड़ बैक मिला है वो क्या चीज है जो उनको प्रवावित कर रही है वीदा पर जुणने के लिए वो चीज हमारे साथियों बताएं आप मेंची तो यही है आपका कि जो चंदाखोरी का सिलसला बहुत दिनों से बड़ी नाराजिया लोगों को महसूस होती थी इस वास से लोग मूँ च्छपाने लगे थे यह बड़ा ही अच्छा कंसप्ट है जो सुधी राजी का जो सोच बनी हुई है लोग सुनने है यह पहली अब माले हम घर घर इस बात को पहुंचाएंगे बहुत बहुताद आपको जी साधुबाद बहुत बद्वात ब्येत्व कास जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप जुड़े रहे अपने साथियों को निरंतर जोड़ते रहे और जो साथी आपके नए स्पोक्स हो आज हाउस कमिशन मिली है कि वो योगेंद कुमार जी जो हमारी नेटरिन कमेटी के सदस्य है और निरंतर आपके फुल टाइम योगदान देते हैं पोर्टल पर और वो जो भी साथी हमारे नए आते हैं बात भी करते हैं उनका नंबर अगर सब लेते हैं रोजाना और उनसे रोजा चीज है जो उनसाथियों को प्रभावित करती है जो निरंतर लोग जोड़ते हैं वीदा कुपल में क्या चीजी उनको सबसे अच्छी लगती है योगेंद कुमार जी जी थैंक्यू देखे मुझसे पहले भी मेरे इतने भी साथी नों यही बताया है और वो इसी सामने आती है कि जो अब से पूर्व जितने भी भारत के संक्टन है जिनोंने जमा खोरी का और अपने एक इंडिज्वल फाय दे के लिए जो एक धंदा चलाया वाता पैसा खोरी का धन उगाई का वो सब हमारे इस समन संग ने खतम कर दिया है वो सबसे बड़ा एक यह है कि जो समन करने का और जो लोगों नहीं यह सबसे प्रिभाज करता है और जिससे बात करते हैं यहीं बताता है कि सबसे जो इसका कंसेफ्ट का है कि भी सबको जोड़ने का अभी तक किसी ने जोड़ने का काम नहीं किया सबने तोड़ने का काम किया सबने तोड़ने का काम किया सबने का काम है चोटा है ना बड़ा है यहां सब समान है कोई इसमें कैटेगरी नहीं है और सब की बराबर जिम्मेदारी है ऐसा सबी की जो है विचार आते हैं थेंग यू तो इसमारे बीच में हरी है अर्शिना गौतम जी है अर्शिना पारहीं क्या अर्शिना गौतम जी सुनता रहे हैं आपका बहुत-बहुत सादुबाद आज इस गुरूप पर क्यूंकि आप निरंतर कारे कर रहे हैं वीदा पुबल के साथ में तो आपसे भी मेरा एक प्रश्न है कि तो अभी आज ही हुआ है कि जो महिला संग का घटक है महिला संग क रूप में आगे काम करेगा और दूसरा जो महिलाओं को कौन से ऐसी बाते हैं जो प्रभाविट कर रही हैं जिसमें आप जो बात करते हैं आप उनको जोड़ते हैं तो कौन-कौन सी चीज्श निकल करके गजो हमारे जो महिला सकती हैं उनको प्रवावित वह थोड़ा हमारे साथियों को बताएं एचिना गौत्व जी जब हम के बारे में वह बताते हैं पार्वावित लग करती हैं कि हम जो अभी तक जो कोई भी शंगठन यह काम नहीं कर पाया वह समढव संग कर रहा है यह लोगों को जोड़ रहा है और लोगों आगे बढ़ाने का काम और हम अपने बच्चों के सुख के लिए हम काम कर रहे हैं मैं रादूर गड़ में कंसर्ट समझाया सुझी कुमार जी है जो उन्होंने वहापर मीटिंग लगाई थी तो उन्होंने बहुत अच्छी तरह समझाया था वैसे तो लेकिन कुछ बातें थी जो मेरे मन में थी कि मैं बताऊं लोगों को तो मैंने बच्चों के बारे में बताया और जो हमारे समझाया जो डॉक्टर है वकील है जो अभी तक किसी संगठर ने ऐसा काम नहीं किया कि वही जो लोगों को अपनी सेवाएं दे ये बात सबसे ज़्यादा पहवावित लोगों को कर रही है पास में एक साथी का फोन आया कि मेरे दोस्त की तव्यत खराब हो रही है तो आप बताया उस दिन बहुत मौसम खराब रही थी तो मैंने डॉक्टर कंचन लाताजी से बात की और उन्होंने कहा कि आप मेरा कॉंटक्ट नंबर दीजिए मैं उनको तो मैंने उनका नंबर दि यह कि हमारे समाज को सभथाय देने के लिए त्यार है जो कि अभी तक किसी मेरा भी 20-25 साल का जो समाज में काम नहीं किया बलकि जिन भी संगटनों में काम किया वो सरफ लड़ाने का ही काम करते तैयार तो उन्होंने किया जानकारिया बहुत अच्छी थी लेकिन जैसे ही ल वोड़ने का काम करते हैं तो यह समध संग का कुछ देशे चल रहा है कि यहां पर साथी बराबर हैं अब इस पोक्स बनाए थे ऐसी बात नहीं थी लेकिन आज उन्होंने पास सपोक साथ्यों के दिये हैं और मेरे उसे फॉन पर बात हुई उन्होंने कारी में जो अपने हम की तेयारी कर रहे हैं तो लोग को मतलब संका जो देशा है बहुत अच्छी से समझ में आ रहा है और आगे से आगे लोग मीटिंग कर रहे हैं और हम हर्याना को बहुत मजबूत यह हमारा है जैना है बहुत बहुत साथ गोरिया गीता गोरिया यह सुन पा रहे हैं जी बहुत सब्सक्राइब कर रहे हैं जो महिला शक्ति रूप में आपको जुड़ने में पैसे से लोग हो चुके और दूसरा यह है कि हम हरसर ऐसे अभी जैसे ओपीडी उन्होंने ओनलाइन दे दी जो यह हमारा यह जुड़ने का यह बहुत ही उनको अच्छा लगता है कि हाँ भई इसमें कोई नेता भी निया यह भी अच्छी बात है कोई नहीं है कोई लीडर सिपनी है यह अच्छी बात लगते हैं तो आओ साथ वैटकी खाणा खाणा बाटते हैं यह बहुत अच्छी लगती है उनको और अच्छी बात लगता है नहीं अब उसको आगे से फोन आते हैं आप अमारे यहां पर आओ मिटिंग करो देखिए अब आपका संग बन गया है महिला संग के गटक के रूप में आपके साथ में डॉक्टर कंचल अता जी हैं मद्यप्रदे से डॉक्टर राच्कमरी बंसल जी हैं अससे कई महिलाएं आपके साथ निजनतर लगे हुए पुष्पा बहुत जी है जैश्री गौतम है रश्मी सिंग है और बात जी आपको सभी का सहयोग मिलता रहेगा निजनतर थैंक यू जी थैंक यू अभी कोई साथी अब ही हमारे ऐसे रहेगे हो जिनका परिच्चा नहीं हुआ है यह कोई विशेश बात रखना चाहते है क्योंकि मिटिंग कंक्लूड करने के लिए मैं विशेश नाम आमकरी करने वाला हूँ आपका स्वागत है और एसके परियार जी हर्याना से उपस्तित रहते हैं पूरे समय अपना योगदान देते हैं कि वो आएं और इस मिटिंग को आच्छे कंक्लूड करें सत्य परियार जी सभी को जो 97-6 साथी बैठे हैं सभी को जैधीम नमो बुद्धाय जैभी आज ये समन संग की मिटिंग जिसका विशे भी आज समन संग विशेश था तो बहुत ही सुचारू रूप से चली है और आज हमारे सीनियर साथियों के हाथों में संचालन था तो नेचरली इसका संचालन भी अच्छा ही होना था तो इनका बहुत-बहुत साधुवाद और हमारे कुछ नए साथियों हैं और बड़े रभावित हुए हैं क्योंकि हमारा कंसेप्टी ऐसा है तो जो भी साथियों आए हैं आज नए हैं उनका भी बहुत-बहुत स्वागत है और संचालन की करें तो मुझे कहीं कोई आज कमी लगी नहीं है पुति तो हम आप कुसे निवेदन करते तो काफी ठीक से चला है सारसे धन्यवाद आप सब का और आप बने रहें सब संग के साथ धमरात्री झाला है आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसर लेने की बिल्कुल भी जरूद नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद तम्मं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी धन्मं मर्सेनं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तुम्तियं पी संगं सरेनं गच्छामी दोगियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी तरतियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी दोगियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी तरतियं पी सन्दम सर्णं कच्छामी